हलो गाईज, मैं सेल्फ मितलेश कुमार, फाउंडर अफ एजूकेशन जी, ओनलाइन एजूकेशन पोटल मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, करनाटका का हाँ, करनाटका का जो मेडिकल का रेजिस्टेशन स्टार्ट हो गया है, MBBS और BDS के लिए इसमें जो पार्टिसिपेट कौन कर सकते हैं, इसमें अधर स्टुएंट का भी जो अधर स्टेट से बिलोंग करते हैं, वो भी पार्टिसिपेट करते हैं, इन सौट बगर बोला जाए, तो करनाटका का जो मेडिकल का अड्मिशन होता है, वो ओपेन कैटेगरी, मिस, ओपेन ह होता है कोई भी एस्ट्वेंट पार्टिसिपेट कर सकता है तो अभी मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं डिटेल में कि रेजिस्टेशन कब से स्टार्ट होगा और कौन-कौन से कॉलेजिज में आपको टार्गेट रखना है अड्मिशन के लिए क्लेरेस्ट्वेंट चलो स्टार्ट करते हैं अगर मैं बात कर लूँ करनाटका का जो ओफिसियल बेप साइट है के डॉट के डॉट के डॉट के डॉट अर डॉट एनईशी डॉट इन इस पर आप जाओगे तो अभी ओफिसियल ही नोटिफिकेशन अनौ नहीं हुआ है लेकिन यह जो पीडियेफ आप मेरे पास देख रहे हो यह एक न्यूज पेपर में रिलीज किया गया था तो इसके थूँ मैं आपको बता रहा हूँ जो रेजिस्टेशन डेट है वो थर्टेंथ हां 13 दिसंबर से स्टार्ट होगा दो बज़े से और 17 करना सिर्फ एक बार रेजिस्टेशन का आपको मौका दिया जाएगा सेकेंड राउन मौप अप राउन किसी राउन में नहीं दिया जाएगा कि अगर ज़्यादा वेकेंसी है तब ऑप्शन बन सकता है अदरवाई चांसे ना का ही रहेगा इसलिए मैं कहूंगा कि आप एक रेजिस्टेशन करके चलो ताकि ऑप्शन बना रहा है अड्मिशन के लिए अब बात करते हैं कि कितने स्कोर होने चाहिए आपको रेजिस्टेशन करने के लिए तो 138 से हाँ जो जेनरल का कटफ है उतना होना चाहिए अदर स्टेट के कैंडिडेट को अगर मालने ते इससे नीचे है लेकिन वो ACST OBC में बिलॉंग करते हैं फिर भी ओर रेजिस्टेशन नहीं कर सकते हैं इसका मतलब है अगर आपका स्कोर 138 से उपर है तो आप अड्मिशन के लिए लिजिबल है चाहे वो मैनेजमेंट कोटा से अड्मिशन हो NRI कोटा से अड्मिशन हो लेकिन आप कोलेजेज है उसमें आपको टार्गेट रखना है अड्मिशन के लिए हां अगर हम टॉप कोलेज की बात करें तो संत जोंस मेडिकल कॉलेज करनाटका का प्राइबेट का सबसे टॉप बेस्ट कॉलेज है जिसकी कटफ अगर बात करें सेकेंड नाउन जो लास्ट यर 2020 का है वो है 623 हां यह बहुत अच्छा स्कोर है जिसमें बहुत सारे स्टेट में गौर्वर्मेंट कोलेज भी मिल सकता है लेकिन संत जोंस अपने क्वालिटी और कम फिस के लिए जाना जाता है इसलिए बहुत सारे स्टुडेंट गौर्मेंट कोलेज को भी छोड़के इन स्टॉप में अडमिशन ले लेते हैं जैसे संत जॉन्स बैदी का 609, 609 कटप गया हुआ है, बीजी एस का 606 कटप गया हुआ है, महादेवय पकार 603 कटप गया हुआ है, अगर MS रमया की कटप की बात करें तो 602, हाँ, अकास इंस्टिचूट का बात करें तो 601, AJ नहीं चाहते हैं कि मैं बेट करू second round तक, वो चाहते हैं कि मेरा first या last to last second round तक admission हो जाए, मॉप उप में जाना नहीं चाहते हैं, कि मॉप उप में एक tension बना रहता है, कि हो सके मेरा admission नहों हो तब क्या होगा, हाँ, इसलिए आप ये cut-up देख लो, सुभिया Institute of Medical Science का cut-up है 600, स इसलिए निवाशा का 600, इस्ट पॉइंट का 599, दॉक्सफोर्ड का 599, केमपा गोरा का 598, सब्तिरी का 596, डॉक्टर बियार अम्बेदकर का 595, फादर मुलन इंस्टिटूटर मेटिकल साइंस का 594, इसका मतलब है second round का cut-off लगबग में 590 से उपर ही रहा है कारनाटका का अगर mop-up round का देखा जाए, तो ज़्यादा decrement नहीं होता है, 10-15 नमर का decrement के रूप में रख सकते हो, लेकिन मैं एक बात बताना चाहूंगा, कि ये हमारा expert का number है, 9471201670, इस पर आप बात कर सकते हो कि अगर मेरा 138 से उपर score है, तो कारनाटका का कौन सा best college में admission possible है, on the basis of management quota और NRI quota, possible है admission, कम score वाले को भी package ज्यादा लगेगा, buzzer ज्यादा लगेगा, but admission मिल जाएगा, मैं next video में बताऊंगा आपको, कि registration कैसे करते हैं, क्योंकि करनाटका का registration थोड़ा लंबा होता है, उसमें student को बहुत सारा problem आ जाता है, clear student, चोलो मिलते हैं कि लिए वीडियो में, bye I take care, see you again